ये stock market है क्या भाई? कौन सी चीज है? इतने सारे लोग इस पे क्यों अट्रैक्ट हो रहे हैं? Right? Why are so many people attracted to the stock market? And we hear that people are earning lakhs and crores of rupees. How is it possible? मैं तो बेचारा मेहनत मजदूरी करता हूँ, मुश्किल से कुछ हजारों रुपए कमाता हूँ और मेरा बिजनेस भी मैं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूँ कि दूसरे लोग बैठे बैठे stock market में पैसा कमा रहे हैं। ये कैसे हो सकता है? अगर आप stock market में नए हो, if you are a beginner in the stock market, this video is going to be a lot of use to you, because in this video I'm going to tell you all these things. Yes, so from starting with what is the stock market, stock market क्या है, कैसे लोग यहाँ पर कंपेयर पैसा कमाते हैं, how do they buy, how do they sell, कैसे रिकॉग्नाइज करना है स्टॉक्स को, वो हम देखेंगे। दूसरा, stock market का पोटेंशियल क्या है। अगर मैं, मैं अगर मान लो एक लाख रुपए अगर इन्वेस्ट करता हूं तो उस एक लाख रुपए के कितने पैसे हो सकते हैं? क्या मैं शॉर्ट टर्म में पैसा कमा सकता हूं? क्या मैं ये लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्ट कर सकता हूं? तो इसका पोटेंशियल क्या है? ये अगर सवाल आपके मन में है तो ये इसका आंसर आपको यहां पर मिलेगा। मैंने तो सुना था stock market रिस्की है, यहाँ पर अगर मैं पैसा डालूं तो शायद मेरे पैसे डूब सकते हैं। तो अगर डूबेंगे तो क्या पूरे पैसे डूबेंगे कि थोड़े से डूबेंगे? अगर ये सवाल है तो that also would be answered. I have no commerce degree, can I also invest? भैया मैं तो साइंस हूँ या तो मैं तो टेकी हूँ, लेकिन मुझे कॉमर्स का कुछ भी पता नहीं है, डेबिट क्रेडिट नहीं पता है, कुछ भी पता नहीं, क्या मैं फिर भी stock market में इन्वेस्ट कर सकता हूँ? Right? And then how does the stock market work, actually कैसा चालू होता है? मैंने सुना है बुल्स बेयर्स वगैरह, लेकिन मेरे दिमाग में कुछ नहीं जा रहा, right? And what is the minimum amount I can invest in the market? कम से कम कितना पैसा डाल सकता हूं? मैंने तो सुना था शायद लाखों रुपए डालने पड़ते हैं तो ही उसके कुछ करोड़ों हो सकते हैं, तो क्या ये सही है या मैं कुछ छोटे अमाउंट से भी स्टार्ट कर सकता हूं? So if all these questions are there in your mind, all these are going to be answered today in this video. If you like this video, don't forget to subscribe to this video over here and share this with your friends. So let us start by answering the first question. What is stock market? Stock market होता क्या है? So basically stock market एक ऐसा मार्केट है जहां पर आप खरीद सकते हो और बेच सकते हो। जैसे कोई भी मार्केट में कोई भी अगर बिजनेस कर रहा है तो किसी ने कोई चीज मान लो ले ली और खरीदी और बाद में बेची, राइट? तो सिमिलरली यहां पर आप शेयर्स खरीदते हो और शेयर्स बेचते हो। ओके, शेयर का मतलब होता है एक जो कंपनी का जो कैपिटल के अंदर का एक हिस्सा होता है, राइट? तो उसको शेयर बोलते हैं, इक्विटी शेयर। तो इक्विटी शेयर्स ट्रेडेबल होते हैं। यहाँ पर एन एस ई और बी एस ई जैसे दो मेन मार्केट्स हैं जहां पर आप शेयर्स खरीद सकते हो और बेच सकते हो, right? In the traditional market, जो ट्रेडिशनल बिजनेस होता है वहां पर हम होलसेल में बाय करेंगे और एक एक करके बेचेंगे, राइट?
सो, आपको हो सकता है कि लाखों करोड़ों रुपए का स्टॉक रखना पड़ेगा, इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी और फिर बाद में बेचते वक्त एक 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 दो दो या छोटे लॉट्स में आप बेचोगे। यहां पर वैसा नहीं है, यहाँ पर आपके हिसाब से आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो और उसमें से अगर जितना रिटर्न आता है वो आपका प्रॉफिट हो जाता है। तो मान लो आपको कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, उस बिजनेस के लिए हो सकता है आपको बीस पच्चीस लाख रुपए लगे, लेकिन वहां पर और इस बिजनेस में यही डिफरेंस है कि वहां पर आपको पूरा स्टॉक रखना है और उसके बाद ही कस्टमर्स आपके पास में आएंगे, राइट। लेकिन यहाँ पर आपको बीस लाख या बहुत बड़ी अमाउंट की जरूरत नहीं हो सकता है कि आप छोटे अमाउंट दस हजार से भी स्टार्ट करो, पचास हजार से भी स्टार्ट करो या एक लाख से भी स्टार्ट करो। आप छोटे से अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हो और उस इन्वेस्ट करके आप जैसे प्राइस ऊपर जाती है आप बेचते हो और आपको प्रॉफिट मिल जाता है। ओ, तो क्या ये इतना आसान है? नो, इतना भी आसान नहीं है कि आपने स्टॉक खरीदा और खरीदते ही प्राइस ऊपर जाएगी, ऐसे नहीं हो सकता, राइट। तो दूसरा सवाल आता है तो क्या ये रिस्की है? इसमें क्या रिस्क फैक्टर क्या क्या मेरे पैसे पूरे जा सकते हैं? पूरे तो पैसे नहीं जा सकते। इसको भी हम कहते हैं कि there is a risk but which is a calculated risk. So calculated risk में जैसे मैं कह सकता हूं कि जैसे कोई नया बिजनेस कोई स्टार्ट कर रहा है, हो सकता है वो कहेगा हाँ मुझे पहले तीन महीने मुझे देखने दो, तो पहला तीन महीने अगर बिजनेस चला तो मैं आगे चलाऊंगा, नहीं चला तो मैं बंद कर दूंगा। तो वो तीन महीने का रिस्क ले रहा है, राइट। तो उस तीन महीने का मान लो रेंट हुआ, सैलरी हुई, उसके स्टॉक हुआ, ओके, ये तीन पकड़ के मान लो सोचता है कि मुझे एक लाख रुपए का तो कम से कम महीने का खर्चा है मान लो, तो ऐसे पकड़ के मान लो अगर तीन लाख रुपए मैं सोच सकता हूं कि तीन लाख तक मेरा एक लॉस हो सकता है अगर ये बिजनेस नहीं चला तो। लेकिन अगर ये बिजनेस चला तो मुझे हो सकता है कि बारह पंद्रह लाख का प्रॉफिट हो। तो कोई भी बिजनेस में यही सोचता है कि मेरा जो लॉस होना वो कम से कम हो और जो प्रॉफिट होना वो ज्यादा से ज्यादा हो। तो यहां पर भी हम वही देखेंगे। एक आपको एग्जांपल बताता हूं, जैसे कोई आपने स्टॉक आइडेंटिफाई कर लिया कि हाँ ये सौ रुपए का ये स्टॉक है, तो सौ रुपए का स्टॉक जब आप खरीदते हो, आपके स्टडी के हिसाब से आप सोचते हो कि हाँ यहां से एक सौ तीस का मुझे दिख रहा है कि स्टडी दिख रहा है, राइट। तो एक सौ तीस का अगर प्राइस जा सकती है तो मुझे तीस रुपए का प्रॉफिट होगा। लेकिन जरूरी नहीं कि आपने स्टॉक खरीदा और वो प्राइस वहां से ऊपर जाएगी, हो सकता है कि वहां से नीचे भी आ सकती है। तो वहां से अगर नीचे आती है तो नीचे अगर आती है तो आप लॉस में जाओगे, यस। तो क्या आपके जो सौ रुपए पूरे के पूरे लॉस हो जाएंगे? नहीं, जरूरी नहीं है। क्यों? अगर जहां तक आपने डिसाइड किया है आपके स्टडी के हिसाब से कि हाँ ये नाइंटी रुपीज का मुझे लग रहा है ना कि ये एक इसके लेवल के नीचे जाएगा तो मैं इस ट्रेड में से बाहर आ जाऊंगा, तो वो हंड्रेड माइनस नाइंटी जो दस रुपए का जो लेवल है, डिफरेंस है, वो आपका एक लॉस हो सकता है, राइट। तो हमारा प्रॉफिट कितना था? हंड्रेड टू वन थर्टी, यानी थर्टी रुपीज प्रॉफिट। अगर लॉस हुआ तो hundred minus ninety, ten rupees loss, okay. तो आप सब आप देख सकते हो कि इसमें जो रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो है that is minimum three to one.
और जो एनालिसिस के हिसाब से, टेक्निकल एनालिसिस है और दूसरे आपकी जितने भी स्टडी है उस हिसाब से जब भी आप ट्रेड लेते हो तो नॉर्मली मैं कहता हूँ अराउंड सिक्सटी फाइव, कम से कम sixty five to seventy five percent आपके सही जा सकते हैं ट्रेड्स, और उसमें से कोई दो तीन ट्रेड अगर दस है, दस में से दो तीन ट्रेड्स आपके गलत भी जा सकते हैं। बट अगर आपने फिफ्टी फिफ्टी भी देखा कि पांच सही गए पांच गलत गए, तो भी आप पांच into five, five into three, you are making fifteen x profit. अगर लॉस हुआ तो five into one, you are making only five times loss. तो प्लस फिफ्टीन अगर प्रॉफिट हुआ, माइनस फाइव अगर लॉस हुआ, तो फिर भी आप प्लस टेन आप प्रॉफिट में रहते हो। सो रिस्क का एक मैनेजमेंट होता है, वो risk management can be managed and then you can definitely trade. So going on to the next question, what is the potential of the stock market? तो ये stock market का पोटेंशियल क्या है, क्या ये मेरे लिए सही है क्या? तो क्या लोगों ने पैसा कमाया है? Yes, there are people like Rakesh Jhunjhunwala who have earned twenty thousand crore. उनकी जो जो नेटवर्थ है three billion dollars, approximately twenty thousand crore rupees का उनके पास नेटवर्थ है, earned entirely from the stock market. There is Warren Buffett, he has also earned billions of dollars from the market. तो अगर ये लोग अगर उन्होंने पैसा कमाया है तो यस, दूसरे लोग भी कमा सकते हैं। तो पोटेंशियल तो है, लेकिन पोटेंशियल जानने के लिए आपको उसका स्टडी करना पड़ता है। ऐसे नहीं कि किसी ने कहा तो मैंने इन्वेस्ट किया, या कुछ न्यूज चैनल में देखा और मैंने इन्वेस्ट किया या खरीदा, ऐसे करके stock market में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। सो पोटेंशियल तो जरूरी है। Okay, so now coming to the next question, मेरे पास कॉमर्स की डिग्री नहीं है, लेकिन क्या मैं इन्वेस्ट कर सकता हूं? Yes, you can invest even if you have no connection with commerce. यहां पर कॉमर्स का या तो डेबिट क्रेडिट का, अकाउंटिंग का कोई कनेक्शन नहीं है, राइट? तो वो कनेक्शन होता है फंडामेंटल एनालिसिस में। मैं बात कर रहा हूं टेक्निकल एनालिसिस के बारे में। तो ये दो चीज है stock market के स्टडी के, ये दो पहलू है। एक होता है टेक्निकल एनालिसिस और दूसरा होता है fundamental analysis. Yes, fundamental analysis के लिए आपको हो सकता है कि आपको जरूरी जरूरत पड़ेगी डेबिट क्रेडिट और अकाउंटिंग का थोड़ा नॉलेज के लिए, बट अगर आप टेक्निकल एनालिसिस के अगर मास्टर हो तो आपको फंडामेंटल की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस में आपको बताता हूं in simple words what it means. जैसे कोई प्राइस स्टॉक की ऊपर जाने लगती है, you understand that there is demand which is created, right? So why would the price go up? There is demand. So why is there demand? Because someone somewhere knows about that stock, right? जो आपको पता नहीं है, मुझे पता नहीं है, लेकिन खरीदारी हो रही है वहां पर। अगर बाइंग हो रही है, if people are buying there, that means there is demand. If there is demand, there is something which is related. Yes, that something could be fundamental, but right now I'm not concerned with that. I only need to know what is the what is the place where I have to buy.
तो there are indicators. जैसे आप कोई गाड़ी चला रहे हो और गाड़ी में अगर आपको लेफ्ट टर्न जाना है तो आप लेफ्ट का इंडिकेटर दोगे, right? So that is indicator which is telling to your person behind you, yes, you are going to turn left. And when you actually go left, you can say yes, भाई ये एक्चुअली लेफ्ट चला गया। तो वैसे यहाँ पर इंडिकेटर्स आते हैं जो हम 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 समझ सकते हैं कि हाँ, इस इंडिकेटर इसका हिसाब से यहाँ से भी प्राइस ऊपर जाएगी। तो ये सारे इंडिकेटर्स है, प्राइस एक्शन स्टडी है, ये ग्राफ्स पे चलते हैं, टेक्निकल ग्राफ्स होते हैं जो एक पंद्रह पंद्रह साल सोलह साल का लड़का या तो even youngest of the people, even ten ten twelve years also students can also understand this. Okay, मेरे पास स्टूडेंट्स है जो कम youngest are around fifteen sixteen and then eldest one is around seventy five to eighty years. तो ऐसी ये चीज है जो कोई भी सीख सकता है, जिसको कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस। तो इसके लिए आपको कॉमर्स की कोई भी जरूरत नहीं। So coming out to the next question, how does the stock market work? तो Stock market कैसे चलता है? इसमें दो फोर्सेस होती है, बुल्स और बेयर्स। बुल एक फोर्स है जो सोचता है कि प्राइस ऊपर जाएगी, बेयर्स एक सोचता है कि प्राइस नीचे आएगी। तो इन दोनों में कौन सा फोर्स ज्यादा डोमिनेंट है वो हमको देखना है। तो जैसे एक सिंपल कंसेप्ट है, अगर प्राइस की बाइंग हो रही है तो obviously the bulls are getting stronger. तो अगर बुल फोर्स अगर डोमिनेंट है, इसका मतलब है यहां से प्राइस ऊपर जाएगी। और that is way how it works, and it works on the simple principle of demand, law of demand. Law of demand कहता है कि अगर कोई भी चीज की डिमांड बढ़ती है तो क्या होगा उसके प्राइस को, price start going up. Exact principle works there in the market also. So you recognize where the demand starts, recognize on the charts where the charts are giving you indications, you'll get a confirmation, and that is exactly where you buy. So that's how the markets actually work. अभी अगला सवाल है, क्या कम से कम मैं कितना इन्वेस्ट कर सकता हूं? मेरे पास तो इतने भाई हजारों रुपए नहीं है, लाखों रुपए नहीं है, तो I might be having very small amount. So can I invest even small amount also? Yes, definitely. अभी आप जो जमाने में हो, this is the best time for being in the stock market. मैंने जब भी Stock market में इन्वेस्टमेंट चालू किया था पच्चीस छब्बीस साल पहले, तो तभी फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट होते थे। मुझे जब भी रिलायंस के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ता तो कम से कम सौ सौ रिलायंस के शेयर लेने पड़ते थे। क्यों? क्योंकि तभी फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट था, कम से कम हंड्रेड शेयर्स का एक एक लॉट होता था। तो अगर मुझे हंड्रेड शेयर्स लेना है और उस टाइम पर रिलायंस का शेयर मान लो दो सौ रुपए चल रहा है, तो I had to have twenty thousand rupees with me and only then I could buy. समझ में आ रहा है? पच्चीस छब्बीस साल पहले बीस हजार रुपए की बहुत वैल्यू थी, तो मुझे बहुत पैसे इकट्ठा करने पड़े जब भी मैंने पहला मेरा रिलायंस का मैंने शेयर लिया, राइट। अभी वैसा नहीं है। अभी You can buy even one share. That is the benefit of it. क्यों? क्योंकि पूरा जो physical format था वो अभी हो गया है डीमटेरियलाइज। इसका मतलब है ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आ गया। तो अभी जो हंड्रेड का एक लॉट होता था वो अब इंडिविजुअल एक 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 शेयर्स करके भी आप खरीद सकते हो और बेच सकते हो। Isn't it superb? Yes or no? So if you want to buy, let's say one Reliance, you can buy one Reliance, which is somewhere around probably two thousand rupees. You want to buy, let's say, buy one Tata Motors, you can buy one Tata Motors also, which is around three hundred fifty rupees, right? तो एक एक शेयर भी आप खरीदते खरीदते आपका जो पोर्टफोलियो आप बढ़ा सकते हो। जिस दिन आपके पास ज्यादा पैसा है, you can invest more. <clears throat> अगर आपके पास लगता है नहीं इस महीने में बहुत कम है, तो according to your budget also you can start investing. So these are some important questions which have which are there in the minds as a beginner. I hope this video is useful to you. Please don't forget to subscribe to this video and let me see that let us see what are your next steps. So next step आपका क्या हो सकता है? Your step, your next step would be you can meet me live on my live webinar which I take on Thursday and Sunday evenings. उसका मेरा मैंने आप इस description box में आप देख लीजिए, they will find a link below. You can click on that link and join the group for attending that free knowledge session which is there every Thursday and Sunday. You'll also find one free gift, which is a video which uh, which I share about some basic concept of the, about the markets. That also I'm sure that will be useful you useful for you. Also, one more thing you can do is you can join the live, you can join my V I P group, which is called as the Market Mavericks. Over there, I share a lot of information. Sometimes I find some good stocks is there and some information, okay, news related to the stocks. So you can join that group also, right? You can find all these links in the description box below this video. So once again, friends, this is Paresh Desai from Sankalp EduVenture, Chartered Accountant. I thank you for attending this uh, video and watching this video. Please uh, watch and uh, you can share this video and also subscribe. Once again, thank you very much. Happy investing. Bye.